हेलो एनिमे गैंग, आज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ demon slayer season 4 को, यानी हशीरा ट्रेनिंग आर्क के एपिसोड नंबर 1 को, जिसमें मांगा के 128 और 129 चैप्टर कवर होंगे। अगर आपने इससे पहले का सीजन स्वॉर्डस्मिथ विलेज आर्क नहीं देखा है तो आप उसे पहले देख ले, उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। चैप्टर 128 की शुरुआत होती है जहां हमें बताया जाता है कि स्वॉर्डस्मिथ विलेज तबाह हो गया था क्योंकि विलेज पर दो अपर रैंक के डीमन ने हमला किया था। बचे हुए स्वॉर्डस्मिथ जल्दी दूसरी जगह पर विलेज को बसा लेते हैं क्योंकि उन्हें डर था कि कहीं डीमंस फिर से हमला ना कर दें। ये सब बातें एक काकुशी जिसका नाम गोतो है तानजीरो को बता रहा था। तानजीरो पूछता है वैसे वो अपने बेस को इतनी जल्दी कैसे बदलेंगे, जिस पर गोतो कहता है हमारे पास कई विलेज खाली हैं तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तानजीरो यहाँ भर भर कर खाना खा रहा था क्योंकि वो एक हफ्ते से बेहोश था। तानजीरो गोतो से कहता है मित्सुरी भी काफी खाना खाती है तभी तो वो इतनी स्ट्रांग है, मैं भी उसी की तरह खाना खाऊंगा। गोतो कहता है हाँ पर वो काफी अजीब है। गोतो तानजीरो को बताता है कि तोकितो और मित्सुरी दोनों दो दिन से सो रहे थे पर तीसरे दिन जब वो उठे तो पूरी तरीके से रिकवर हो गए थे। तानजीरो कहता है ये तो काफी बढ़िया है और फिर खाना ठूसने लगता है। गोतो कहता है मैं खुश हूँ कि सब जिंदा हैं और फिर तानजीरो से नेजुको के बारे में पूछता है। तानजीरो बताता है कि अब वो सूरज की रोशनी में चल सकती है। हाँ ये काफी अजीब है क्योंकि वो एक डीमन है, इस पर रिसर्च चल रही है पर अभी तक किसी को ये नहीं पता पड़ा कि वो ह्यूमन बन चुकी है या डीमन के रूप में विकसित हो गई है। तानजीरो कहता है लेडी तमायो इस पर रिसर्च कर रही है। गोतो पूछता है लेडी तमायो कौन है। तभी तानजीरो को खांसी होने लगती है क्योंकि वो खाना बहुत जल्दी जल्दी खा रहा था। गोतो उसे आराम से खाने के लिए कहता है और पूछता है कि वैसे नेजुको और वो तीनों नटखट लड़कियां कहाँ हैं, जिस पर तानजीरो कहता है अभी कोई कॉर्प नेजुको का ध्यान रखने के लिए नहीं है इसलिए वो उसका ध्यान रख रही है। उनकी बदौलत नेजुको धीरे धीरे बोलना सीख रही है। गोतो कहता है अभी तक तो सब सही है पर उस पीले बाल वाले लड़के के आते ही ऐसा नहीं होगा। यहाँ ये जेनित्सु की बात कर रहा था। इसके बाद जेनित्सु को दिखाया जाता है जो नेजुको को बोलता हुआ और सूरज की रोशनी में चलते हुए देखकर खुशी के मारे पागल हो जाता है। वो कहता है तुम चांद की रोशनी में तो खूबसूरत लगती थी पर सूरज की रोशनी में तो तुम और ज्यादा खूबसूरत लग रही हो। वो नेजुको से उससे शादी करने के लिए कहता है और प्रॉमिस करता है कि वो उसे डेली फिश और सुशी खिलाएगा। तभी नेजुको बोलती है welcome back Inosuke, जिसे सुनकर जेनित्सु बहुत गुस्से में आ जाता है और इनोस्के को मारने की बात करता है। ओई उसे शांत रहने के लिए बोलती है। इसके बाद हमें बताया जाता है कि जब से नेजुको ठीक हुई है तब से इनोस्के उसे अपना नाम बुलवाना सिखा रहा है। फिर सभी हशीरास को दिखाया जाता है। उन्होंने एक दिन मास्टर के मेंशन पर इमरजेंसी मीटिंग रखी थी। सानेमी कहता है मुझे तुमसे जलन हो रही है, मुझे कोई अपर रैंक का डीमन क्यों नहीं मिलता। ओबानाई सानेमी से कहता है तुम अपने भाग्य को कंट्रोल नहीं कर सकते और तोकितो और मित्सुरी से पूछता है क्या तुम अब ठीक हो। इस पर मित्सुरी शर्माते हुए कहती है हाँ मैं ठीक हूँ और मन में सोचती है उसे मेरी चिंता है। तुम समझ ही गए होंगे इसने ये क्यों कहा है। तोकितो भी यही कहता है मैं ठीक हूँ पर मैं अभी पूरी तरीके से रिकवर नहीं हुआ। ग्योमी कहता है अगर हम और हशीरास को खो देते तो डीमन स्लेयर कॉप तबाह हो जाता। अच्छा है दो अपर रैंक के डीमन मारे गए और दोनों हशीरा जिंदा हैं। शिनोबू कहती है तुम दोनों इस बार काफी जल्दी हील हो गए, कैसे? जिस पर गियू कहता है इसके बारे में मास्टर हमें बताएंगे। तभी यहाँ मास्टर की पत्नी अमाने आती है जो बताती है कि मास्टर कगाया की तबीयत बहुत खराब है इसलिए उनकी तरफ से मैं इस मीटिंग में उपस्थित हूँ, जिसे सुनकर ग्योमी मास्टर के लिए प्रे करता है। इसके बाद मीटिंग शुरू होती है जहाँ अमाने कहती है आप लोगों को तो पता चल ही गया होगा कि अब एक डीमन सूरज की रोशनी में चल सकती है, जो कि नेजुको है, तो मुजान उसके लिए जरूर आएगा ताकि वो भी सूरज को झेल सके। जल्द ही हम एक भयानक युद्ध में होंगे। अमाने को पता चलता है कि तोकितो और मित्सुरी ने अपर रैंक के डीमन से लड़ते हुए अपने demon slayer मार्क को जागृत कर लिया था। वो उन दोनों से बताने के लिए कहती है कि उन्होंने मार्क को कैसे जगाया, जिस पर उन दोनों को कुछ समझ में नहीं आता। अमाने बताती है कि सेंगोकू पीरियड में जिस स्वॉर्ड्समैन ने मुजान को मार ही दिया था फर्स्ट ब्रीथिंग का यूज करके, उस पर और उसके सभी demon slayer साथी पर ये मार्क थे। वो कहती है तुमने ये कहानियां तो सुनी होगी पर ये सच है। इस पर सानेमी कहता है मैंने तो इसके बारे में पहली बार सुना है, ये इन्फॉर्मेशन छुपाई क्यों गई थी? इस पर अमाने कहती है क्योंकि कई demon slayer इस बात पर भरोसा नहीं करते थे क्योंकि उनके ऊपर ये मार्क नहीं आता था। इस बात की डिटेल बहुत कम है क्योंकि कई सदियों तक इस बात पर ध्यान नहीं दिया गया था और कई डॉक्यूमेंट तो तब खो गए जब demon slayer कॉप के ठिकाने नष्ट हो जाते थे। जो जानकारी इनके पास है वो ये है कि जब ये मार्क किसी पर आता है तो उसके आसपास के लोगों पर भी ये मार्क आ जाता है। अमाने कहती है कि इस मार्क को जागृत करने वाला पहला इंसान Tanjiro Kamado है, पर जब उससे पूछा गया कि उसने ये मार्क कैसे जागृत किया तो उसका जवाब काफी अजीब था। किसी को कुछ समझ नहीं आता कि वो क्या कहना चाहता है। इसलिए अमाने तोकितो और मित्सुरी से जानना चाहती थी कि उन पर ये मार्क कैसे आया। मित्सुरी भी तानजीरो की तरह उल्टे जवाब देती है कि पहले ये हुआ फिर ये, जिसे सुनकर सभी उसे बड़ी अजीब तरीके से देखते हैं। मित्सुरी जब ओबनाई को देखती है कि वो अपना सिर पकड़ कर रखा है तो वो समझ जाती है कि उसने कुछ गलत बोल दिया है। वो इसके लिए उन सबसे माफी मांगती है। इसके बाद तोकितो कहता है मुझे तो पता ही नहीं कि ये मार्क मुझ पर कब आया। तोकितो कहता है कुछ बातें हैं जिन पर हम अमल करें तो ये मार्क शायद अपीयर हो जाएगा, और कहता है मैं बताऊंगा वो बातें क्या हैं। अब चैप्टर 129 की शुरुआत होती है जहां तोकितो बता रहा था कि कैसे उस पर ये demon slayer मार्क आया था। वो बताता है कि जब लड़ाई के दौरान उसकी बॉडी में पॉइजन फैल रहा था तब पॉइजन को रोकने के लिए तोकितो ने अपनी ब्लड सर्कुलेशन को स्लो कर दिया था, और जब उसने देखा कि कोतेत्सु मरने वाला है उसे उसकी खोई हुई मेमोरी वापस याद आने लगती है। उसे उस टाइम इतना गुस्सा आता है कि उसका खुद के इमोशन पर से कंट्रोल हट जाता है। उसका दिल एक मिनट में 200 से ज्यादा बार धड़क रहा था और बॉडी का टेम्परेचर 39 डिग्री सेल्सियस से ज्यादा था। जिस पर अमाने पूछती है कि तुम्हें कैसे पता कि तुम्हारी बॉडी का टेम्परेचर कितना था? तोकितो बताता है कि जब उसे बुखार हुआ था तब डॉक्टर ने बताया था कि उसका टेम्परेचर 39 डिग्री सेल्सियस है और वैसा ही टेम्परेचर मुझे फाइट के दौरान महसूस हो रहा था। सानेमी कहता है क्या ये वास्तव में आसान है? जिस पर गियू उसे पोक करते हुए कहता है कि मुझे तुम्हारे दिमाग से जलन हो रही है कि तुमने ये सोच लिया कि ये सिंपल है। सानेमी पूछता है क्या बोला तुमने? जिस पर गियू कहता है कुछ नहीं। शिनोबू कहती है हमें जल्द ही अपने मार्क को जागृत करना होगा। ग्योमी अमाने से कहता है आप चिंता मत करिए, हम अपने मार्क को जल्द ही जागृत कर लेंगे, और मास्टर को आराम करने के लिए कहता है। इसके बाद अमाने एक इंपॉर्टेंट बात बताती है मार्क के बारे में, जो अभी तो सही से नहीं बताई गई इस चैप्टर में, पर मैं आपको अभी बता देता हूँ कि वो बात क्या है। यहाँ पर अमाने ये बताती है कि जिन पर ये मार्क आ जाता है वो सिर्फ 25 साल तक जीते हैं। जिस पर ग्योमी कहता है फिर मेरा क्या होगा, क्योंकि ग्योमी की एज 25 से ज्यादा है। इसके बाद अमाने यहाँ से चली जाती है। उसके जाते ही गियू भी यहाँ से जाने लगता है। सानेमी उसे रोकता है और कहता है हम सबको डिसाइड करना होगा कि हमें आगे क्या करना है, तो अभी रुको। पर गियू ये कहकर जाने लगता है कि ये तुम छयों का मामला है, मुझे इसमें इन्वॉल्व मत करो। ओबनाई कहता है क्या तुम एक हशीरा नहीं हो, या तुम मीटिंग छोड़कर ट्रेनिंग पर जा रहे हो? पर गियू इसका कोई जवाब नहीं देता। ये देखकर सानेमी गियू से लड़ने के लिए तैयार हो जाता है। मित्सुरी उन दोनों के बीच में आती है ताकि वो सानेमी को रोक सके। उसे डर तो लग रहा था, फिर भी वो उन्हें रोकने की कोशिश करती है। तभी ग्योमी जोरदार ताली बजाता है जिसकी आवाज से सब कांप जाते हैं। ग्योमी कहता है सब बैठ जाओ, मेरे पास एक प्रस्ताव है। इसके बाद बटरफ्लाई मेंशन को दिखाया जाता है जब तानजीरो से मिलने हागा नेजुका आया। तानजीरो हागा नेजुका को देखकर खुश हो जाता है, पर वो ये भी नोटिस कर लेता है कि हागा नेजुका काफी घबराया हुआ है। यहाँ हागा नेजुका शायद इसलिए घबराया हुआ था क्योंकि उसकी पुरानी स्वॉर्ड टूट गई थी और अब वो एक नई स्वॉर्ड लाया था। उसे डर था कि कहीं तानजीरो को ये पसंद भी आएगी कि नहीं। और हाँ, ये वही 300 साल पुरानी स्वॉर्ड है जो योरिची की डॉल में से मिली थी। हागा नेजुका उस स्वॉर्ड को तानजीरो को दे देता है। तानजीरो उस स्वॉर्ड को देखकर काफी खुश हो जाता है। हम यहाँ इस स्वॉर्ड पर रेंगोकू की हिल्ट को भी लगा देख सकते हैं। गोतो हागा नेजुका को ऐसा घबराता हुआ देखकर उसे बैठने के लिए कहता है। तानजीरो उस स्वॉर्ड को बाहर निकालता है जहां वो देखता है कि ये स्वॉर्ड तो उसकी स्वॉर्ड से भी ब्लैक है। हागा नेजुका उस स्वॉर्ड के बारे में बताता है कि इस स्वॉर्ड को बेहद अच्छी तरीके के स्टील से बनाया गया है, तो जो पहले इसका इस्तेमाल करता होगा वो काफी ताकतवर होगा। हागा नेजुका ये भी बताता है कि इस स्वॉर्ड पर एक वर्ड लिखा है, हालांकि हर स्वॉर्ड पर बनाने वाले का नाम लिखा रहता है, पर इस स्वॉर्ड को बनाने वाले ने इस पर सिर्फ स्ले वर्ड लिखा है, यानी उसने ये स्वॉर्ड सारे डीमंस को मारने के लिए बनाई थी। तानजीरो ये सुनकर काफी चौंक जाता है, फिर कहता है पर जब मैंने इसका इस्तेमाल किया था तब तो इस पर यह वर्ड नहीं था। जिस पर हागा नेजुका गुस्से में कहता है ये इसलिए क्योंकि उस वक्त ये एक साइड से पॉलिश हुई थी और तुम लोगों ने ये मुझसे छुड़ाकर इस्तेमाल कर ली थी, अभी भी ये थोड़ी रस्टी है। और कहता है तानजीरो मुझे तुम्हें मारने का मन कर रहा है, इस स्वॉर्ड को सही करते समय कई बार मुझे रोका गया पर मैं रुका नहीं, तभी मुझे इतनी चोट लग गई है और अभी तक वो हील नहीं हुई है। वो तानजीरो के गालों को पकड़कर खींचने लगता है। गोतो हागा नेजुका को समझाता है कि तानजीरो अभी ठीक नहीं हुआ है तो उसे आराम करने दो, जिसे सुनकर पहले तो हागा नेजुका रुक जाता है पर फिर दोबारा तानजीरो के बालों को पकड़कर कहता है सुनो तानजीरो, अब तुम मुझे पूरी जिंदगी भर मिताराशी दांगो दोगे। वैसे मैं आपको बता दूं मिताराशी दांगो एक जापानीज डिश होती है जो कुछ ऐसी दिखती है। तानजीरो कहता है ठीक है ठीक है, और इसके बाद हागा नेजुका यहाँ से चला जाता है। गोतो कहता है मैंने उनके बारे में सुना था पर ये तो कुछ ज्यादा ही गुस्से वाले थे, जिस पर तानजीरो कहता है आज तो वो काफी शांत थे। गोतो ये सुनकर चौंक जाता है। तभी तानजीरो के पास के बेड पर ही गेन्या आराम कर रहा था जो इनकी आवाज से काफी परेशान था। तानजीरो उससे माफी मांगता है और कहता है अब हम आवाज नहीं करेंगे। तभी खिड़की को तोड़कर इनोसुके अंदर आ जाता है। गोतो उस पर चिल्लाता है और कहता है लेडी कोचो तुम्हें नहीं छोड़ेंगी, लेडी कोचो तुम्हें मार देंगी। गेन्या तो अपने लिए एक अलग रूम मांगने लगता है क्योंकि वो इतना शोर नहीं झेल सकता था। इनोसुके चिल्लाकर कहता है ताकतवर ग्रुप स्ट्रेंथ ट्रेनिंग शुरू हो गई है। तानजीरो पूछता है कि उन्होंने स्ट्रॉन्ग लोगों के लेसन या कुछ और के लिए इकट्ठा होने के बारे में कुछ कहा है, जिस पर इनोसुके चौड़ में कहता है मुझे नहीं पता। और इसी के साथ ये एपिसोड और चैप्टर एंड हो जाता है। I know ये वीडियो काफी लेट हो गई थी, उसके लिए मैं सॉरी बोलना चाहता हूँ, पर अब से इस वीडियो में टाइम पर लाने की कोशिश करूंगा। कमेंट्स में बताना ये एपिसोड कैसा था और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में।